आइए रिडक्शन फॉर्मूला हम लोग पढ़ते हैं। साइन पे power m x into cos पे पावर एन एक्स। एक सब्स्टिट्यूशन इसमें याद रखना पड़ेगा। क्या है सब्स्टिट्यूशन, ध्यान से देखिए। Let p equal to sine पे power m plus one x cos पे power n minus one x, यानी कि साइन पे जो पावर है एक ज्यादा कर दीजिए और कॉस के पावर को एक कम कर दीजिए। और अब इसको आप डिफ्रेंशिएट कीजिए, differentiating with respect to x, p का कितना हो गया dp by dx, p का dp by dx बराबर कॉस पे power n minus one x, वैसे ही इसको कीजिए, पावर उतरेगा और पावर में आपका एक घट जाएगा और पावर में आपका एक घट जाएगा और फिर साइन का कॉस एक्स हो गया, साइन का हो गया कॉस एक्स। अब प्लस, अब आपका जो है, अब आपका साइन पे power m plus one x वैसे ही पावर उतर जाएगा, पावर में एक घटेगा और कॉस का हो गया माइनस साइन, कॉस का आपका हो गया माइनस साइन। देखिए तो क्या मिला, dp by dx बराबर m plus one sine पे पावर एम एक्स कॉस पे power n x minus n minus one sine पे पावर m plus two और m, तो m plus two हो जाएगा, यानी कि साइन पे power m x into sine x, और आपका हो गया कॉस पे power n minus two x into cos पे power n minus two x हो गया। अब देखिए तो क्या मिला आपको, dp by dx equal to m plus one sine पे पावर एम एक्स कॉस पे पावर एन एक्स नेक्स्ट, और आपका माइनस माइनस, और देखिए तो क्या हो गया यहां पर n minus one और आपका जो है, और आपका क्या हो गया यहां पर साइन स्क्वायर एक्स है, तो साइन पे पावर एम एक्स और साइन स्क्वायर के जगह one minus cos square x into cos पे power n minus two x into cos पे power n minus two x हो गया, ठीक। और अब क्या कीजिए, तो dp by dx equal to ये आपका हो गया m plus one, m plus one sine पे पावर एम एक्स, साइन पे पावर एम एक्स, कॉस पे पावर एन एक्स और minus n minus one sine पे power m x into cos पे पावर साइन पे पावर एम एक्स, साइन पे पावर आपका हो गया एम एक्स इंटू कॉस पे power n minus two x और इसके साथ गुना करेंगे तो हो जाएगा माइनस साइन पे power m x into cos पे पावर एन एक्स, क्योंकि स्क्वायर है ना, यहाँ पे माइनस टू है तो आपका हो जाएगा कैंसिल, ये आपका हो जाएगा कैंसिल। अब क्या बचा देखिए तो, तो dp बाय डी एक्स बराबर, समझ गए, dp बाय डी एक्स बराबर, ध्यान से देखिए आप जो है ना साइन पे पावर एम एक्स कॉस पे पावर एन एक्स को बाजू में ले लीजिए, तो यहां से क्या बचेगा m प्लस वन और यहां से ये माइनस इंटू माइनस आपका हो जाएगा plus n minus one sine पे power m x into cos पे पावर एन एक्स और इसके साथ गुना कर दीजिए minus n minus one sine पे power m x into cos पे power n minus two x into cos पे power n minus two x, ठीक है। ये दोनों भाई साहब खत्म, तो डीपी बराबर कितना हो गया m प्लस एन साइन पे पावर एम एक्स कॉस पे power n x d x और साथ ही साथ minus n minus one sine पे पावर एम एक्स कॉस पे power n minus two x और डी एक्स। अब दोनों तरफ आप इसको इंटीग्रेट कर लीजिए, अब दोनों तरफ इंटीग्रेट कर लीजिए, इंटीग्रेटिंग वी हैव integration dp बराबर m प्लस एन कांस्टेंट है बाहर, इंटीग्रेशन साइन पे power m x into cos पे power n x dx minus n minus one बाहर इंटीग्रेशन साइन पे power m x into cos पे power n minus two x d x. समझ गए, इतना आ गया। होप कि आप इधर लिख लिए होंगे, आप इधर लिख लिए होंगे तो इसको मिटाते हैं, नहीं तो फटाफट आप नोट कीजिए, ठीक। चलिए P का वैल्यू हम लोगों को लिखना पड़ेगा, इसलिए P को अभी नहीं मिटाएंगे हम। P के वैल्यू को लिखना पड़ेगा तो P को अभी नहीं मिटाते हैं। देखिए तो क्या मिला, देखिए तो क्या मिला, तो dp का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, p बराबर m plus n integration sine पे पावर mx cos पे power n x d x और minus n minus one integration sine पे पावर mx cos पे power n minus two x और dx। और p के वैल्यू आप यहां से लिख लीजिए, समझ गए, p के वैल्यू यहां से लिख लीजिए तो क्या हो जाएगा, p के वैल्यू साइन पे power m plus one x cos पे power n minus one x equal to m plus n integration sine पे पावर mx cos पे power n x d x minus n minus one sine पे पावर mx cos पे power n minus two x d x, समझ गए। और अब इसको रहने दीजिए, इस भाई को उधर लिख दीजिए, लेकिन पहले इसी को लिखिएगा तो क्या मिलेगा, m plus n sine पे पावर mx cos पे power n x d x equal to sine पे power m plus one x cos पे power n minus one x, और ये भाई साहब उधर जाएगा तो आपका हो जाएगा प्लस, क्या हो जाएगा आपका ये प्लस, क्या हो गया बोलिए तो n minus one integration sine पे पावर mx cos पे power n minus two x और dx, और आपका हो गया dx। चलिए होप कि आप इधर लिख लिए होंगे, आप इस तरफ लिख लिए होंगे। तो देखिए क्या मिला, आप क्या कीजिए m plus N से भाग दे दीजिए, तो इंटीग्रेशन साइन पे पावर mx cos पे power n x d x equal to one by m plus n sine पे power m plus one x cos पे power n minus one x और plus n minus one by m plus n integration sine पे पावर mx cos पे power n minus two x और dx हो गया। और क्या हो गया dx। हम लोगों को लिमिट लेना था, लिमिट जीरो से पाई बाय टू, लेकिन अभी तक हम लोग लिमिट नहीं ले पाए। अब आप यहां पे लिमिट ले लीजिए जीरो से पाई बाय टू, तो इंप्लाइज इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू साइन पे पावर एम एक्स कॉस पे power n x d x equal to one by m plus n sine पे power m plus one x cos पे power n minus one x limit zero से pi by two plus n minus one by m plus n limit zero से पाई बाय टू साइन पे पावर एम एक्स कॉस पे power n minus two x और आपका हो गया डी एक्स। इसी को हम लोग क्या बोले हैं, इसको बोले हैं I am N. तो ये हो गया I am N. यहां पर देखिए, यदि आप अपर लिमिट पाई बाय टू रखिएगा तो कॉस के वजह से जीरो हो जाएगा, लोअर लिमिट जीरो रखिएगा तो साइन के वजह से जीरो हो जाएगा, यानी कि एनी how ये खत्म। यहां पर क्या बचा, n minus one by m plus n. और ये भाई साहब देखिए ठीक यही फॉर्मेट है, यही फॉर्मेट है, बस एन का जो है, एन जो कॉस का पावर है एन है, वो घटकर एन माइनस टू हो गया है, वो घट के एन माइनस टू, जबकि साइन का ठीक है। तो इसको आप m comma n minus two लिख सकते हैं, m comma n minus two आप इसको लिख सकते हैं, समझ गए। और फिलहाल आप क्या कीजिए, तो इसका आप नाम दे दीजिए एक नंबर। और अब आप क्या कीजिए, तो I am N minus two निकाल लीजिए। तो देखिए कैसे फॉर्मूला है, यहां पे एन है तो इससे एक कम वहां, तो एन माइनस टू है तो इससे एक कम एन माइनस थ्री, नीचे दोनों का जोड़, तो नीचे दोनों का जोड़ m plus n minus two, और I am में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एन था तो एन माइनस टू हो गया, एन माइनस टू है तो एन माइनस फोर हो जाएगा, एन माइनस फोर, समझ गए। और फिर I am N minus four हम लोग निकालते हैं, I am N minus four हम लोग निकालते हैं। तो देखिए तो क्या मिलेगा, क्या मिल जाएगा, इसको मैं मिटा देता हूं। अब इसका काम खत्म हो चुका है। देखिए अब क्या आपका है, तो I am N minus four निकाल लीजिए। तो एन जितना है उससे एक कम ऊपर, एन माइनस फोर है तो एन माइनस फाइव ऊपर, नीचे दोनों का जोड़, और यहां पर I am में तो फर्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन एन है तो एन माइनस टू, तो एन माइनस फोर है तो एन माइनस सिक्स हो जाएगा। और इसी तरह से हम लोग चाहें तो निकाल सकते हैं। Therefore, therefore I M N बराबर कितना हो गया, N minus one by M plus N. फिर इसको लिख लीजिए N minus three by M, M plus N minus two. फिर इसको लिख लीजिए N minus five by M plus N minus four. और साथ ही साथ आपका क्या हो गया, तो साथ ही साथ आपका हो गया I M N minus six. समझ गए, इतना हो गया। और अब यहां से केसेस बनना शुरू होगा। क्या क्या केस बनेगा देखिए, अब यहां से केसेस बनना शुरू होगा। इसका नाम आप जो है ना, इसका नाम या रहने दीजिए, बाद में जरूरत पड़ेगा तो दे देंगे। केस, हाँ आपका जो है आपका, या केस छोड़िए, आप लिखिए नंबर वन, नंबर वन लिखिए, number one, if N is even, यदि एन आपका इवन होता है तो, अभी सिर्फ एन की बात कर रहे हैं, एम की बात नहीं कर रहे हैं। यदि एन आपका इवन रहेगा तो क्या होगा, तो I M N equal to N minus one by M plus N, N minus three by M plus N minus two, N minus five by M plus N minus four, dot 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 I M. देखिएगा यहां पर किसी भी हालत में जो घट रहा है वो इवन ही घट रहा है, जो घट रहा है वो भाई साहब क्या घट रहा है आपका, इवन ही घट रहा है। तो इवन से इवन घटाइएगा तो जीरो हो जाएगा, यानी कि I am zero. और देखिए लिखने का क्या तरीका है, जस्ट इसके पहले कैसे आप लिखिएगा, यहां पर एन माइनस सिक्स है तो इससे एक ज्यादा एन माइनस फाइव यहां पर है, जीरो है तो एक ज्यादा, नीचे एम तो होगा ही, एम तो होगा ही। यहां पर देखिए एन माइनस फाइव है तो उससे एक ज्यादा नीचे एन माइनस फोर है, यहां पर एक है तो उससे एक ज्यादा नीचे कितना हो जाएगा टू, इससे एक ज्यादा कितना हो जाएगा टू। और अब देखिए इसके पहले क्या होगा, यहां पर एन माइनस फाइव है, इसके पहले एन माइनस थ्री, दो ज्यादा है, यहां पर एक है तो उसके पहले आपका हो जाएगा तीन, दो ज्यादा।
नीचे भी देखिए m plus n, m plus n minus four है, बल्कि m प्लस एन मत कीजिए, m प्लस एन मत कीजिए, आप ऐसे कीजिए, क्या कीजिएगा, एन माइनस फोर तो इससे ये दो ज्यादा, तो यहां पर दो है तो दो ज्यादा आपका कितना हो जाएगा फोर, दो ज्यादा आपका कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, ठीक है। और अब हम लोगों को क्या करना है, I am zero निकालना है, I am zero. अब आप क्या कीजिए, नाउ I am zero निकाल लीजिए, integration zero to pi by two sine पे पावर एम एक्स कॉस पे power zero x d x, cos खत्म हो गया, यानी integration zero to pi by two sine पे power m x d x हो गया, साइन पे power m x d x, समझ गए। तो यहां पर जो है ना कि अब आपका डिपेंड करता है एम आपका इवन है कि ऑड है, यहां पर अब डिपेंड करता है एम आपका इवन है कि ऑड है। अब देखिए इसको आप कैसे लिख सकते हैं, इसको आप देयरफॉर क्या लिख सकते हैं, लिखिएगा therefore I M N equal to n minus one by m plus n, n minus three by m plus n minus two, n minus five by m plus n minus four dot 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 three by m plus four, one by m plus two. और I am zero का मतलब हो गया integration zero to pi by two sine पे power m x d x, sine पे पावर एम एक्स और डी एक्स। अब देखिए यहां पर यदि एम आपका, यदि एम आपका ऑड है तो अलग केस बनेगा, एम आपका इवन है तो अलग केस बनेगा। हम लोग साइन वाले फॉर्मेट में पढ़ चुके थे, साइन वाले फॉर्मेट में हम लोग पढ़े थे। अब यहां पर case one, case one, if m is even, यदि एम आपका यहां पर इवन हो जाए, यदि यहां पर एम इवन हो जाए तो half into pi by two last में होता है, याद रखिएगा, हाफ इंटू पाई बाय टू हम लोग पढ़े थे। तब आपका क्या हो जाएगा, I am N बराबर n minus one, n minus one by m plus n, n minus three by m plus n minus two, n minus five by m plus n minus four dot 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 three by m plus four one by m plus two into, यदि ये आपका इवन हो जाए, यदि आपका ये इवन हो जाए तो क्या है फॉर्मूला, नीचे m उस ऊपर उससे एक ज्यादा, उससे एक कम, नीचे m उससे ऊपर एक कम, और दो दो का अंतर लिखते जाइए। इंटू कितना हो जाएगा, m minus three by m minus two dot dot dot, एक बटे दो से खत्म होगा। यदि आपका इवन रहेगा तो एक बटे दो से खत्म होगा, और एक बटे दो से खत्म होगा तो pi by two into, into कितना हो जाएगा, पाई बाय टू, इंटू आपका हो जाएगा पाई बाय टू। यदि ये समझने में दिक्कत है तो आप रिडक्शन का पहला लेक्चर जरूर देखिएगा। यदि ये समझने में दिक्कत है तो रिडक्शन का पहला आप जरूर देखिएगा, तब आपको क्लियर हो जाएगा। ये आपका जब m आपका क्या है, इवन है। Case two, case two, if m is odd, यदि m आपका ऑड रहे तब क्या होगा, यदि m आपका ऑड रहे तब क्या होगा, तब आपका I M N बराबर n minus one by m plus n, n minus three by m plus n minus two, n minus five by m plus n minus four dot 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 three by n plus m plus four, one by m plus two. और अब जो है ऑड रहेगा तो शुरू यहीं से होगा, यानी कि m minus one by m, m minus three by m minus two, दो दो का अंतर होगा। लेकिन लास्ट आपका किससे खत्म होगा, लास्ट खत्म होगा दो बटे तीन से। लास्ट किससे होगा, ये दो बटे तीन से खत्म होगा। समझ गए? ये थ्योरी हम लोग पढ़ चुके हैं पहला लेक्चर में, रिडक्शन के पहले लेक्चर में हम लोग इस थ्योरी को पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो पहले देखिए हम क्या लेके चले, पहला केस एन इवन, और एन इवन में हम लोग दो केस लेके चले। पहले एन इवन लिए, तब हम लोग एम के बारे में बात किए, एम या तो ऑड होगा या इवन होगा, अलग-अलग फॉर्मूला आया। अब हम लोग जो है ना फिर दो नंबर लेके चलते हैं, जब एन आपका ऑड रहेगा तब क्या होगा, जब एन आपका ऑड रहेगा तब क्या होगा, इसको लेके चलते हैं। इसको आप फटाफट नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट भी लेने का मैं आपको दे रहा हूं मौका। चलिए ठीक है, अब जो है यहीं से मैं मिटाऊंगा, समझ गए, यहीं से मिटाना है, इसके ऊपर नहीं मिटा सकते हैं, इसके ऊपर कभी जरूरत पड़ेगा, इसके ऊपर नहीं मिटा सकते हैं, इसके ऊपर जरूरत पड़ेगा।
देखिए आपका इफ एन इज ऑड, जब आपका ऑड हो जाए तब देखिए तो क्या हो जाएगा, ये आपका दो number I M N equal to N minus one by M plus N, N minus three by M plus N minus two, N minus five by M plus N minus four, dot dot dot, आपका क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा आई एम। और जब आपका एन को ऑड बोलते हैं तो ऑड से इवन घटाइएगा तो एक बचेगा ना, ऑड से इवन घटाइएगा तो एक बचेगा, यानी कि वन हो जाएगा। और इसके जस्ट पहले वाला देखिए कैसे लिखेगा तरीका है, एन माइनस सिक्स तो उससे एक ज्यादा एन माइनस फाइव, एक तो इससे ज्यादा दो, नीचे एम तो होबे करेगा, और एन माइनस फाइव से नीचे ज्यादा एन माइनस फोर, तो दो से ज्यादा नीचे कितना हो गया तीन, दो से ज्यादा नीचे कितना हो गया तीन, और इधर आपका दो दो आपका बढ़ते जाएगा, यानी कि चार बटे एम प्लस कितना फाइव। और अब एम है हम लोगों का एम आई एम वन निकालना, अब एम है आई एम वन निकालना, तो आइए निकालते हैं। Now now I M one equal to integration zero to pi by two sine पे पावर एम एक्स और एन की जगह पे वन है। और अब क्या कीजिए, अब क्या कीजिए इसमें equal to integration zero to pi by two sine पे पावर एम एक्स और डी में घुसा दीजिए आप साइन, क्योंकि साइन का डिफ्रेंसिएशन कितना हो गया कॉस, साइन का डिफ्रेंसिएशन कॉस, तो कितना हो जाएगा इंटीग्रेशन साइन पे पावर एम प्लस वन और बटे में एम प्लस वन। कौन सा फॉर्मूला लगा दिए, एक्स पे पावर एन का इंटीग्रेशन एक्स पे power n plus one by n plus one. Limit आपका हो गया जीरो से पाई बाय टू, लिमिट आपका हो गया जीरो से पाई बाय टू। जब पाई बाय टू रखिएगा तो ऊपर वैल्यू वन और नीचे आपका हो गया एम प्लस वन, और जीरो रखिएगा तो साइन जीरो तो जीरो हो जाएगा, जीरो रखिएगा तो जीरो हो जाएगा। यानी कि इस केस में, इस केस में आई एम एन बराबर क्या हो गया, n minus one by m plus n into n minus three by m plus n minus two into n minus five by m plus n minus four dot dot dot.
Four by m plus five, two by m plus three. और किसी भी हालत में यहां पर चाहे m आपका इवन है या ऑड है, value one by m plus n आया, one by m plus n, m plus one, one by m plus one, either, either m is even और ऑड। यानी कि इसके पहले वाले केस में m पे डिपेंड कर रहा था कि m आपका इवन है कि ऑड है, इस पे डिपेंड कर रहा था, लेकिन यहां पर जो है कि m पे डिपेंड नहीं कर रहा, m पे डिपेंड नहीं कर रहा, m इवन हो या ऑड हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, फॉर्मूला यही हो जाएगा। लेकिन हाँ यहां पर n ऑड है, यानी कि इसके पहले वाले केस में n इवन था तो m पे दो केस बना था, और यहां पर n आपका ऑड है तो m पर कोई भी केस नहीं बना, दोनों के लिए आपका सेम फॉर्मूला आ गया। समझ के, दोनों के लिए आपका फॉर्मूला सेम आ गया। ये आपका है रिडक्शन फॉर्मूला, समझ गए, ये आपका है रिडक्शन फॉर्मूला। होप कि आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। तो आप इसको नोट कीजिए, समझ के, और फिर अगले क्लास में, अगले क्लास में कुछ फॉर्मूला सब करवा देंगे, हाँ कुछ सवाल सब इसमें बनवा देंगे, ठीक है। आप इसको नोट कीजिए, फटाफट आप इसको नोट कीजिए।